जैमात्य की रच्छा बंधन के पाबन परव की सभी इष्ट मित्रों को भक्तगडों को मारी हारदीक सुभकाम नहीं जैसा कि भ्रहांतियां फैलाई जा रही हैं कि रच्छा बंधन परव कम मनाया जाये अच्छा बंदन पर्व 12 अगस्त सुक्रवार को ही मनाया जाएगा 11 अगस्त को भद्रा विराजमान है और भद्रा के रहते अच्छा बंदन पर्व नहीं मनाया जाएगा कुछ हमारे जूत्साचारी लोग ही हैं जो भ्रांतियां फैला रहे हैं इस तरह कि 11 तारीक को भद्रा कवास पाताल में है मेरे भाई कम च Ole कम थोड़ा विचार कीजिए कि आथ हैं से मत बोलिए अरे कुछ कार्या से हैं कुछ कार्यां में यह विचार किया जा सकता है ब्रव 청व नहीं है इन पर्वों पे भद्रा का वास कहीं पर भी अगर है तो चाहे वह प्रथवी लोग में हो आकास में हो या पात्रार में हो दिशाएं मेरे भाई 10 दिशाएं हैं बात है रक्षा की रक्षा बंधन की सामान्य तोर से हम पूजा करे आशनले तांसरीक आशन का क्रहण करें पाट करें तो हम गसो दिशाओं से बंधन की बात करते हैं, गसो दिशाओं से हमारी रक्षा होनी चाहिए, या तो रक्षा बंधन का पूरा पर्व ही रक्षा बंधन है, नाम देखिये, पर्वा कितना सुन्दर नाम है रक्षा बंधन, स्रामडी पर्व है, रक्षा बंधन पर्व है, जहां रक्षा की बात हो रही है और आप ये तरक दे रहे हो कि ये भद्रा का बास पाताल में है भाई मेरे दस दिशाओं में पाताल दिशा भी है आठ दिशाओं प्रत्वी लोग में भी दिमान है पूर्व पश्चिम उत्तरदक्षिन इसान आगने नेरत वायव्य ये आठ प्रत्वी लोग पे है नोमीं दिशा है आपकी आकास और डश्फी दिशा है पाताल ड़सों जिसाओं से हमारी रक्षा हो भद्रा न पाताल वाषनी हो ना आकास वाठेश्णी नप्रत्वी पर्विशन करने वाली, इसलिए भद्रा का पूर्ड परिहार करना चाहिए, भद्रा का पूर्ड बचाओ करना चाहिए, ग्यारे को किसी भी हाल में, मेरी विचार से तो, और अन विद्ध्वानों की विचार से भी, साब पंचांगों में दिया हुआ है, भद्र महांनी होगी मेरे भाई यह जो तर्क देते हो फालतु के निकाल निकाल के लोगों को भ्रमित कर रहे हो कि घ्यारे को मना लो अरे भद्राकावास बहां पर है मालो सपोस्ट जैट का अगर इसी दिन अक्चन रहने पड़ रहा होता और सूतक होता कि या आपने मनवा दिया होत समय कि पूछने ना अपने उन आचारियों से जुआ